जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दिसंबर माह 2021 के पहले सप्ताह के तुला राशि फल के बारे में। तुला राशि के लोगों के लिए 1 दिसंबर से 7 दिसंबर तक का समय कैसा रहेगा, इन सात दिनों में ग्रहों की स्थिति कैसी होगी, कौन सा ग्रह राशि बदलेगा, आपके किस भाव में बैठेगा, किस ग्रह के साथ युति करेगा और उनका प्रभाव, उन योगों का प्रभाव आपकी दिनचर्या और आपके जीवन से जुड़े प्रत्येक क्षेत्र पर कैसा होगा। आपकी शिक्षा, स्वास्थ्य, आपका प्रेम जीवन, पारिवारिक जीवन, दाम्पत्य जीवन, करियर, नौकरी, दुकान, हर चीज के बारे में हम यहाँ विस्तार से जानेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले छोटा सा निवेदन है, चैनल पर अगर आप आज पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय समय पर सभी जानकारियां मिलती रहेंगी। तो हम बात कर रहे हैं तुला राशि की एक दिसंबर से सात दिसंबर के बारे में। ये जो राशिफल है ये चंद्र राशि पर आधारित है और चंद्रमा की स्थिति इन सात दिनों में कन्या राशि से धनु राशि तक जाएगी। इन चार भावों में चंद्रमा रहेंगे, कन्या, तुला, वृश्चिक और धनु। इन चार भावों में चंद्रमा जिस ग्रह के साथ युति करेंगे, जो योग बनाएंगे, उसका प्रभाव भी आपके जीवन पर देखने को मिलेगा। इसके अलावा इस सप्ताह में एक बड़ा, एक बड़ी घटना भी होगी। इस वर्ष का आखिरी सूर्य ग्रहण चार दिसंबर को होगा, जो अमावस्या तिथि के दिन होगा और मंगल ग्रह का राशि परिवर्तन होगा। मंगल ग्रह पांच दिसंबर को वृश्चिक राशि में गोचर करेंगे, आपके द्वितीय भाव में, जहां पहले से सूर्य हैं, बुध हैं और केतु हैं। तो ये चतुर्ग्रह योग का निर्माण होगा। बुधादित्य योग पहले से बना हुआ है और साथ में ये चंद्रमा के साथ मिलकर मंगल ग्रह लक्ष्मी नारायण योग भी बनाएंगे। तो ये ग्रहों की स्थिति हो गई और इस सात दिनों में इन सभी चीजों का प्रभाव आपको कैसा देखने को मिलेगा, चलिए जानते हैं। शुरू से विस्तार से बात करते हैं। चंद्रमा जो एक दिसंबर का दिन है, उसी दिन राशि बदलकर कन्या राशि से निकलकर आपकी लगन में बैठेंगे। अगले ढाई दिनों तक, सवा दो दिनों तक चंद्रमा आपकी लगन में होंगे। ये सप्ताह की जो शुरुआत होगी आपके लिए अविश्वसनीय अविश्वसनीय रूप से शानदार शुरुआत होगी। आप प्रत्येक प्रयास में जीत हासिल करना चाहेंगे, जो भी आप कार्य करेंगे उसमें जीत हासिल करना चाहेंगे। पेशेवर रूप से और निजी जीवन के भविष्य को लेकर शांत रहेंगे। कुछ लोगों के लिए ये सप्ताह एक नई शुरुआत के लिए मार्ग बनाएगा।
जो लोग कुछ कार्य करने की सोच रहे थे, उनके लिए ये सप्ताह बहुत शानदार होने वाला है। इस महीने की शुरुआत से ही आपके जीवन में खुशियाँ दस्तक देने वाली हैं। इस राशि के जो युवा हैं, उनके लिए ये सप्ताह सबसे अधिक अनुकूल है। आपके अंदर जो बेचैनी थी अपने करियर को लेकर, अपने बिज़नेस को लेकर, अपने नए स्टार्टअप को लेकर, वो चीज आपकी इस महीने की शुरुआत में ही खत्म होने वाली है। आप उस राह पर चलेंगे जिस राह पर आप चलना चाहते थे। आपके परिवार के सदस्य आपके सपोर्ट में होंगे, आपका स्नेहपूर्वक स्वागत करेंगे और आपका जो आचरण होगा वो उन्हें खुशी देगा। आप जिन्हें नापसंद करते हैं वो भी आपके फेवर में रहेंगे। आपका व्यवहार बड़ा परिपक्व रहेगा। आपके जो जो जातक दाम्पत्य जीवन से जुड़े हैं, उनका अपने जीवन साथी के साथ समय बड़ा स्थिर रहेगा। हाँ, प्रेम जीवन में थोड़ी सावधानी रखनी है, वहां थोड़ा स्थितियां बदलाव हो सकता है स्थितियों में, तो वहां थोड़ी सावधानी आपको जरूर रखनी होगी। सप्ताह के मध्य में सूर्य ग्रहण है चार दिसंबर को, जो कि सूर्य ग्रहण अमावस्या तिथि के दिन है। अमावस्या तिथि का जो दिन होता है वैसे भी बड़ा ही सिद्ध दिन माना जाता है और यहाँ सूर्य ग्रहण का होना आपके लिए, सूर्य ग्रहण आपकी राशि के स्वामी शुक्रदेव के साथ आपकी बहुत उत्तम रिजल्ट देने वाला होगा। आपकी स्थितियां बड़ी मजबूत होंगी। इस सूर्य ग्रहण का प्रभाव पॉजिटिव रूप से आपको देखने को मिलेगा। और पांच दिसंबर को ही मंगल का राशि परिवर्तन भी होगा। मंगल आपके द्वितीय भाव में बैठेंगे सूर्य के साथ, तो मंगल से स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां तो देखने को मिल सकती हैं, लेकिन आपके लिए मंगल भी उत्तम रिजल्ट देगा। आर्थिक लिहाज से आपके लिए ये सप्ताह बहुत ही शुभ साबित होगा। बस अपनी प्रयासों में किसी भी तरह की कमी ना आने दें। जो काम आपको करना है उस काम को आज ही निपटाएं, कल के लिए बिल्कुल ना छोड़ें। इस चीज पर आपको खास ध्यान देना होगा। धन में वृद्धि करने के लिए ग्रहों की स्थितियां बहुत अनुकूल हैं। थोड़े प्रयास में ज्यादा लाभ दे सकती हैं। ये स्थितियां आपके लिए एक बेहतर अवसर प्रदान करने वाली हैं। आपके लाभ के ग्यारहवें भाव का स्वामी सूर्य आपके द्वितीय भाव में धन और बचत के भाव में है। साथ में बुध भी हैं, साथ में केतु भी हैं, जो अचानक से लाभ के मार्ग प्रशस्त करेंगे। परिवार में मान सम्मान में बढ़ोतरी के साथ ही दूसरे घर के सदस्यों के साथ भी आपके रिश्ते मजबूत होंगे। अपने घर परिवार के लोगों के साथ घरेलू कार्यों में भी दिलचस्पी लेंगे और घर की किसी महिला की मदद भी आप कर सकते हैं, जिससे जो पारिवारिक स्थितियां हैं वो काफी अच्छी रहेंगी। और इस राशि के जो व्यापारी हैं, व्यापार से जुड़े जातक हैं, साझेदारी में कार्य कर रहे हैं, साझेदारी में व्यापार कर रहे हैं, उन्हें इस सप्ताह में खुश होने की जरूरत है, क्योंकि ये सप्ताह आपके लिए अच्छे मुनाफे वाला रहेगा। जो पिछले दिनों में आपने नहीं कमाया उससे दोगुना आप इस सप्ताह में कमा सकते हैं।
ये समय बिजनेस के विस्तार के लिए अच्छा है और तकनीकी रूप से काम करने वाले लोगों के लिए बहुत अच्छा है। अपनी सामाजिक नेटवर्किंग को बढ़ाने के लिए अच्छा है। आपकी जो सामाजिक नेटवर्किंग है वो भी आपके लिए काफी मददगार साबित होगी। अब स्टूडेंट्स की बात करें तो इस सप्ताह कई छात्रों को मनचाहे कॉलेज में एडमिशन मिल सकता है, मनचाहे कोर्स में एडमिशन मिल सकता है। संभावनाएं बहुत अधिक दिखाई दे रही हैं आपकी इच्छा पूरी होने की, क्योंकि बृहस्पति आपके पंचम भाव, शिक्षा के भाव में गोचर कर रहे हैं, जिससे आपका मनोबल बढ़ेगा, आत्मविश्वास बढ़ेगा, साहस में भी अच्छी खासी वृद्धि देखने को मिलेगी, जिससे आप अपने सपनों को पूरा करने की तरफ चलेंगे। अपने सभी कार्य को समय से पूरा कर पाएंगे आप इस सप्ताह में। और सप्ताह के अंत में खुद के लिए समय निकालें, अपने लिए आराम के लिए भी वक्त निकालें। अपने जीवन साथी के साथ किसी नजदीकी जगह पर सैर करने के लिए जा सकते हैं, जो आपके लिए उत्तम रहेगा। प्रेम जीवन ठीक ठाक रहने वाला है, दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा रहेगा। आपके जो आपके साथी की उन्नति का योग भी है और आपके ऑफिस में या आपके कामकाजी जीवन में किसी महिला के सहयोग से सफलता के मार्ग प्रशस्त होंगे। आर्थिक मामलों के लिए ये पूरा सप्ताह बहुत अनुकूल है। जो जातक इस सप्ताह में कामकाज से जुड़ी यात्राएं करेंगे उन्हें अपने कामकाज में काफी बदलाव नजर आएगा, यात्राएं भी मधुर रहेंगी। तो ये पूरा सप्ताह बहुत अनुकूल है। इस पूरे सप्ताह का लाभ उठाइए, ज्यादा मेहनत करें, ज्यादा फोकस करें, आज के काम को आज ही निपटाएं ताकि कल के लिए आपके लिए पछतावा ना रहे। इन चीजों का खास ख्याल रखें। उपाय की बात करें तो मंगलवार के दिन किसी हनुमान मंदिर में अनार दान कर दें, ये बहुत उत्तम रहेगा आपके लिए, क्योंकि मंगल का राशि परिवर्तन है इस सप्ताह में। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।